हेलो दोस्तों, सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे पर्यावरण अध्ययन यानी EVS की, जिसे आप इंग्लिश में ENVIRONMENTAL STUDIES बोलते हो। ध्यान रखिएगा, आपका CTET का जो पेपर फर्स्ट होता है उसमें क्लास थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ की NCERT से क्वेश्चंस बनते हैं। तो हमने पिछली क्लास में कुछ क्वेश्चंस के बारे में, कुछ पॉइंट्स के बारे में बात की थी। हम लोग कर रहे हैं इस क्लास में NCERT की थ्योरी की क्लासेस। ये क्लासेस हम आपको चार से पाँच क्लासेस में पूरी जो थ्योरी है NCERT की उसका निपटारा कर देंगे। तो आप लोग रोज़ शाम छः बजे ये क्लासेस ज़रूर देखिए, यहाँ से आप लोगों के पंद्रह नंबर पक्के हो जाएंगे। तो क्लास शुरू करने से पहले सभी लोग एक बार वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास में शेयर कर दीजिए। जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए। चलिए देखते हैं पहला पॉइंट। पहला पॉइंट है हमारा जल। तो डाल लीजिए हेडिंग जल। लिखा हुआ है पृथ्वी पर जल का प्रतिशत इकहत्तर परसेंट है तथा स्थल उनतीस परसेंट है। सभी को पता होगा पृथ्वी जो है इस पर जल इकहत्तर परसेंट तथा जल उनतीस परसेंट है, जिसमें से जो जल है वो समुद्री जल जो है वो ninety seven ninety seven point five percent समुद्री जल है और फ्रेश जो जल है, जो ताज़ा जल है वो टू पॉइंट फाइव परसेंट ताज़ा जल है। अब ताज़े जल में भी साठ परसेंट जो है ग्लेशियर वाला वाटर है जो जो पहाड़ों वगैरह पे होता है और तीस परसेंट ग्राउंड वाटर है यानी जो अंदरूनी पानी होता है। और लेक और रिवर में कितना है? लेक और रिवर में दस परसेंट का पानी होता है। ध्यान रखिएगा, हम लोगों के पीने योग्य जो पानी होता है लगभग एक परसेंट तक पीने योग्य पानी हम लोगों के लिए होता है। देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। लिखा हुआ है इक्कीस इक्कीसवीं एजेंडा नाइनटीन नाइन्टी टू में ब्राज़ील में यूएनए कॉन्फ्रेंस में विश्व जल दिवस मनाने का निर्णय हुआ। यानी जो इक्कीसवां एजेंडा हुआ था ब्राज़ील में, उसमें यूएनए की बैठक में विश्व जल दिवस मनाने की निर्णय लिया गया। आगे लिखा हुआ है उन्नीस सौ तिरानवे में पहली बार बाईस मार्च को विश्व जल दिवस मनाया गया। याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए कि पहली बार जल दिवस कब मनाया गया था तो नाइनटीन नाइन्टी थ्री में बाईस मार्च को पहली बार विश्व जल दिवस मनाया गया था। आगे लिखा हुआ है जल के उपयोग। जल के उपयोग क्या क्या हैं सभी को पता होगा, फिर भी हम एक बार इनको देख लेते हैं। खाने, पीने तथा शारीरिक क्रियाओं के लिए जल का उपयोग किया जाता है और कई सारी ऐसी क्रियाएं होती हैं जिसमें जल का यूज होता है, जैसे कि आप इमेज में यहाँ पे देख पा रहे होंगे। हाथ धुलने, ब्रश करने, नहाने, खाना पकाने और पेड़ों वगैरह को पानी डालने में भी जल का प्रयोग किया जाता है। आगे लिखा हुआ है गर्म पानी के स्रोत मणिकर्ण कुल्लू में हैं, इन्हें प्राकृतिक गीजर कहते हैं। याद रखिएगा, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि गर्म पानी के स्रोत कहाँ हैं तो कहाँ पे हैं? मणिकर्ण कुल्लू में। ओके, जिन्हें क्या बोलते हैं? जिन्हें प्राकृतिक गीजर कहते हैं। आगे देखते हैं, आगे लिखा हुआ है एक किलो गेहूं उत्पादन हेतु पंद्रह सौ लीटर पानी चाहिए होता है। तो ये आपका एनसीईआरटी में लिखा हुआ था, तो इसको याद रखिएगा। अब आगे लिखे हुआ है शहरों व नदियों के नाम। अब कुछ ऐसे शहर लिखे हुए हैं जो कुछ मेन मेन नदियों के किनारे बसे हुए हैं। जैसे दिल्ली हो गया आपका, यहाँ पे दिल्ली है। जैसे दिल्ली हो गया आपका, ये यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। आगरा भी यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। लखनऊ गोमती नदी के किनारे है और पटना गंगा नदी के, उज्जैन शिप्रा नदी के। आगे देखते हैं, अब हम बात करेंगे वन के बारे में। लिखा हुआ है भारत में तेईस पॉइंट इक्यासी फीसदी भूमि पर वन है, जो सात पॉइंट तिरासी करोड़ हेक्टेयर भूमि पर फैले हुए हैं। आगे लिखा हुआ है भारत का स्थान विश्व में दसवां तथा एशिया में चौथा है। याद रखिएगा, जो भारत का स्थान है वन में वो विश्व में पूरे दसवां है तथा एशिया में चौथे स्थान पर हमारा भारत है वन के क्षेत्र में। ठीक है, आगे देखते हैं, अब बारिश कैसे होती है इसके बारे में बात की गई है। तो पहले क्या होता है, बादल संघनन के बाद में बरसते हैं। क्या होता है, बादल जो होता है संघनन होता है, उसके बाद में बादल बरस जाते हैं। आगे लिखा हुआ है बारिश आने पर इंद्रधनुष दिखाई देता है जो सूर्य की विपरीत दिशा में दिखाता है। इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। फलतः अपरदन, परावर्तन व प्रकाश के विक्षेपण का निरूपण होता है। याद रखिएगा, जो इंद्रधनुष होता है वह सूर्य के बिल्कुल विपरीत दिशा में होता है। चलिए आगे देखते हैं। लिखा हुआ है अधिक बारिश से बाढ़, भूस्खलन, मृदा अपरदन होता है। जब अधिक बारिश होती जब अधिक बारिश होती है तो बाढ़, भूस्खलन तथा मृदा अपरदन होने लगता है। आगे लिखा हुआ है बारिश से भूजल स्तर ऊपर आ जाता है, जीवों व पौधों में चेतन, चेतना का संचार होता है। आगे लिखा हुआ है टैंक या आंगन में पक्का गड्ढा बनाकर वर्षा जल संग्रहण किया जाता है। तो जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, ये जो है ज़मीन में एक गड्ढा बनाया जाता है जिसमें वर्षा का जल संग्रहण किया जाता है। कहाँ पे? जहाँ पे सूखे क्षेत्र होते हैं, जहाँ पे बारिश कम होती है, वहाँ पे ऐसा देखने को मिलता है। आगे देखते हैं, अब बात की गई है एक पंचायत होती है जिसका नाम है भीमा संघ या भीमा पंचायत। देखते हैं इसमें क्या होता है। लिखा हुआ है भीमा संघ कर्नाटक के होलगुंडी गांव की पंचायत का नाम है। क्या है? भीमा संघ जो है होलकुंडी गांव की पंचायत का नाम है, जिसमें बच्चे को भी शामिल किया जाता है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि वह कौन सी पंचायत है जिसमें बच्चों को भी शामिल किया जाता है, तो आप क्या आंसर देंगे? भीमा संघ पंचायत। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, इसमें बच्चों को भी पंचायत में शामिल किया जाता है। अब हम बात करेंगे अलबरूनी के बारे में। देखते हैं क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है, अलबरूनी नामक यात्री उज्बेकिस्तान से भारत आया था। तो आप ये पॉइंट याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से कई बार क्वेश्चन बन चुका है। आगे लिखा हुआ है, 1973 में अलबरूनी के एक हज़ारवें जन्म दिवस पर भारत सरकार ने डाक टिकट जारी किया था। याद रखिएगा, जब जब अलबरूनी का 1973 में एक हज़ारवां जन्म दिवस था तब भारत सरकार ने डाक टिकट जारी किया था। आगे देखते हैं। आगे लिखा हुआ है, अलबरूनी ने लिखा, तालाब के चबूतरे बड़े-बड़े पत्थरों के लोहे कुंडों और सरियों से जोड़कर बनाए जाते हैं। इन तालाबों में भीड़ को परेशानी नहीं होती है क्योंकि चढ़ने व उतरने के रास्ते अलग-अलग होते हैं। तो इसको याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपका बन चुका है कि अलबरूनी ने क्या लिखा है कि जो तालाब होते हैं उनके चबूतरे बड़े-बड़े तथा लोहे के कुंडे और सरियों से जोड़कर बनाए जाते हैं। इन तालाबों में भीड़ नहीं होती है क्योंकि चढ़ने व उतरने के लिए अलग-अलग रास्ते होते हैं। कुछ इतिहास के स्रोत हैं, उनके बारे में क्या लिखा है चलिए देखते हैं। लिखा हुआ है, अध्यापक बच्चों को इतिहास का ज्ञान कराने हेतु इतिहास के स्रोत जैसे अलबरूनी की किताब, इमारतें, दस्तावेज, सिक्के, चित्र आदि के बारे में बताएगा। यहाँ पे अध्यापक के बारे में लिखा गया है कि अध्यापक जो है बच्चों को इतिहास का ज्ञान कैसे कराएगा। तो वो अध्यापक जो है सिक्के वगैरह और जो स्क्रिप्ट वगैरह थी उनको दिखा के इतिहास के बारे में उनको ज्ञान कराएगा। अब हम जल के स्रोत के बारे में बात करेंगे। लिखा हुआ है, पुराने समय में मुसाफिरों हेतु पानी प्याऊ, मशक, कुआं व बावड़ियों से मिलता था। तो आप लोगों को कुआं तो पता ही होगा क्या होता है, बाकी जो मशक और बावड़ियाँ होता है उनके बारे में अभी हम आपको बताएंगे। तो बावड़ियाँ किसे बोलते थे? जो सीढ़ीदार कुआं होता था, जैसा कि आप यहाँ पे इमेज में देख पा रहे हैं, जो सीढ़ियाँ बनी होती थीं इन कुओं को बावड़ियाँ बोलते थे, जैसा कि आप ये वाली इमेज में देख पा रहे होंगे। और जो मशक होता था, मशक लेदर का वाटर बैग होता था। क्या होता था? मशक लेदर का वाटर बैग होता था, जैसा कि आप इमेज में यहाँ पे देख पा रहे होंगे, जिसमें पानी भरकर जो मुसाफिर थे वो रखते थे।
तो आगे देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है तरुण भारत संघ। चलिए देखते हैं कि ये क्या था। लिखा हुआ है, तरुण भारत संघ नामक संस्था ने दड़की माई के प्रयास से तालाब बनवाकर गांव में पानी की समस्या खत्म की। याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आपका बन चुका है कि वो कौन सी संस्था है जो पुराने तालाब वगैरह को रिपेयर करवा के उनको फिर से सही करता है, तो वो संस्था तरुण भारत संघ कहलाती है। याद रखिएगा, दड़की माई, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, ये है आपकी दड़की माई, जिनके प्रयास से गांव में तालाब बनवाकर पानी की समस्या को ख़त्म किया गया था। तो याद रखिएगा, दड़की माई कौन थी? दड़की माई ने तरुण भारत संघ की संस्था को सपोर्ट किया था गांव में पानी की समस्या को ख़त्म करने में। आगे देखते हैं, अब हम बात करेंगे घनत्व या डेंसिटी के बारे में। लिखा हुआ है, नीम नींबू सादे पानी में डूब जाता है जबकि नमकीन पानी में तैरता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा डेंसिटी या घनत्व के कारण होता है। आप घर में एक गिलास ले सकते हो और उसमें पहले सिंपल पानी भरोगे, उसमें क्या जो होगा, सिंपल पानी भर के उसमें देखोगे तो क्या होगा, नींबू नीचे डूब जाएगा। फिर उसमें आप थोड़ा सा नमक डाल के घोल के रख दीजिए, फिर उसमें नींबू डालोगे तो नींबू डूबेगा नहीं, उसमें तैरने लगेगा। आगे लिखा हुआ है, यदि वस्तु का घनत्व जल के घनत्व से कम हो तो वह तैरेगी। याद रखिएगा, अगर वस्तु का घनत्व जो है जल के घनत्व से कम होगी तो वह तैरेगी। आगे लिखा हुआ है, यदि वस्तु के आयतन से ज़्यादा पानी की पानी विस्थापित करेगी तो वह तैरेगी। तो आप ये दो पॉइंट को याद रखिएगा, इनको आप लोग नोट कर लीजिए, यहाँ से एक पॉइंट आपका बन सकता है। आगे अब हम बात करेंगे डेड सी के बारे में, यानी मृत सागर के बारे में। लिखा हुआ है, मृत सागर सबसे नमकीन है। जो मृत सागर है वह सबसे नमकीन सागर व महासागरों में से एक है। इसके एक मिलीलीटर पानी में लगभग 300 ग्राम नमक देखने को मिलता है। मृत सागर में हम लेट कर तैर सकते हैं, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे। मृत सागर में अगर आप लेट जाओगे तो आप उसमें डूबोगे नहीं, उसमें आप तैरो और आराम से आप उसमें लेट कर बुक पढ़ सकते हो। आगे अब हम बात करेंगे वाष्पित या वाष्पन के बारे में। लिखा हुआ है, पानी गर्म करते समय वाष्पित होता रहता है। क्या होता है? जब पानी को गर्म किया जाता है तो वाष्पित होता रहता है, यानी जब पानी को गर्म करते हैं तो वाष्प हमेशा बनती रहती है और वह ऊपर निकलती रहती है। आगे लिखा हुआ है, यह हर ताप पर होता है। जब पानी को गर्म करते हैं और पानी वाष्पित होता रहता है, यह हर ताप पर होता है, इसका कोई टेम्परेचर निर्धारित नहीं होता है। लेकिन जो पानी का उबलना होता है इसका एक टेम्परेचर होता है, तभी पानी उबलता है।
ठीक है, आगे देखते हैं। अब हम बात करेंगे कुएं के सूखने की वजह। जो कुएं थे वो आखिर क्यों सूख गए? जो पुराने ज़माने में कुओं का प्रयोग किया जाता था वो आखिर क्यों सूख गए? तो पहला पॉइंट है मोटर लगाकर पानी निकालना। दूसरा पॉइंट है तालाब का ना होना जिसमें पानी इकट्ठा होता था। तीसरा पॉइंट है ज़मीन को सीमेंट से पक्का करना। यानी अब क्या हो गया है, अब लोग, लोगों ने अपने घर में मोटर लगा लिया है जिससे मोटर को ऑन करके पानी निकाल लेते हैं। और पुराने ज़माने में तालाब हुआ करते थे जिसमें पानी इकट्ठा हो जाता था, फिर वही पानी धीमे धीमे कुओं में आया करता था। लेकिन अब क्या है, अब तालाब भी नहीं बचे हैं। और तीसरा पॉइंट क्या है, जो कुएं हैं उनके आसपास की ज़मीन को पक्का कर दिया गया है, इसीलिए पानी जो बारिश का होता है वो बह जाता है, वो अंदर तक नहीं जा पाता है। आगे देखते हैं। अब लिखा हुआ है नदी पर बांध बनाने से हानियाँ। नदी पर बांध बनाने से क्या-क्या हानियाँ होती हैं उनको देखेंगे। पहला क्या है, गांव वालों का विस्थापन। यानी जब नदी पर बांध बनाया जाएगा तो जो उसके आसपास के गांव होंगे वहाँ पे बाढ़ वगैरह की समस्या आने लगेगी, तो उनको अपना गांव छोड़ के कहीं दूर जाना पड़ेगा। अगला पॉइंट क्या है, आर्थिक समस्या। तो जब कोई अपना गांव छोड़ के जाएगा, अपना घर छोड़ के जाएगा, तो सिंपल सी बात है कि उसको आर्थिक समस्या भी आएगी। और पर्यावरण समस्या, जहाँ पे ये बांध बनाए जाते हैं वहाँ तक, वहाँ पे दूर दूर तक जो जंगल वगैरह होते हैं वो जलमग्न हो जाते हैं, जिससे पेड़ वगैरह का हानि होती है। और क्या लिखा हुआ है, वन्य जीव का विनाश। जैसा कि हमने बताया कि जहाँ पे ये बांध बनाए जाते हैं वहाँ पे दूर दूर तक जंगल वगैरह नष्ट हो जाते हैं, इसमें पूरा जलमग्न हो जाते हैं, जिससे जंगलों का विनाश हो जाता है। अब इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके लाभ क्या हैं, इनके बारे में बात करेंगे। पहला है बिजली उत्पादन। जब बांध बनाए जाते हैं तो उसमें टरबाइन वगैरह लगाए जाते हैं जिससे बिजली उत्पन्न की जाती है। दूसरा क्या है, बाढ़ पर नियंत्रण। यानी जितना पानी ज़रूरत होता है उतना ही बांध से छोड़ा जाता है, जिससे बाढ़ वगैरह आने के कम चांस रहते हैं। तीसरा क्या है, नहर निकालना। यानी बांध जो बनाए जाते हैं इसमें आप जहाँ चाहो वहाँ के लिए नहर निकाल सकते हो अपने मन मुताबिक। चलिए आगे देखते हैं। अब अभी जो हम लोगों ने क्लास की उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे, फिर आगे देखेंगे आगे क्या-क्या पॉइंट्स हैं। पहला क्वेश्चन है, पुराने ज़माने में कई जगह बावड़ियाँ बनाई जाती थीं, इसका मुख्य कारण क्या था? चलिए बताइए, पुराने ज़माने में जो बावड़ियाँ बनाई जाती थीं इनका मुख्य कारण क्या होता था? सभी को पता होगा, जो पुराने ज़माने में बावड़ियाँ बनाई जाती थीं वह प्यासे यात्रियों को पानी पिलाना, पिलाने के लिए बनाई जाती थीं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पहाड़ों पर पानी का मुख्य स्रोत क्या होता है? तो पहाड़ों पर जो पानी का मुख्य स्रोत होता है उसे चश्मा बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसे? उसे चश्मा बोला जाता है। याद रखिएगा, ये आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। आगे देखते हैं।
आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन, तरुण संघ नामक समूह संबंधित है। जो तरुण संघ नामक समूह है वह किससे संबंधित है? चलिए इसको पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। अभी हम लोगों ने इसके बारे में बात की है। तो जो तरुण संघ नामक समूह था वह पुरानी झीलों का पुनर्निर्माण कराने से संबंधित था, यानी ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं, मृत सागर क्या है? तो अभी हम लोगों ने मृत सागर के बारे में बात की, चलिए बताइए। तो मृत सागर ऐसा सागर है जो सभी सागरों व महासागरों से ज़्यादा नमकीन है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, लिखा हुआ है अलबरूनी के यात्रा विवरण के बारे में असत्य की असत्य कथन की पहचान करें। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। क्या अलबरूनी ने लिखा था कि भारत के लोग तालाब बनाने में माहिर हैं? सही है, ये लिखा था। दूसरा पॉइंट क्या था? पत्थरों को लोहे के कुंडे और सरियों से जोड़कर तालाब के चारों तरफ चबूतरे बनाए जाते थे, तो ये भी सही है। तीसरा लिखा हुआ है तालाब की सीढ़ियाँ चढ़ने व उतरने के लिए एक ही होती थीं, तो ये एक नहीं, ये अलग अलग होती थी, चढ़ने के लिए अलग और उतरने के लिए अलग होती थी। अभी हम लोगों ने इनके बारे में बात की है, तो ये इसका गलत हो गया। आगे लिखा हुआ है अलबरूनी उज्बेकिस्तान से भारत आया था, तो ये भी सही है। हमसे क्या पूछा गया था? हमसे असत्य कथन पूछा गया था, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि ये असत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीढ़ीदार कुआं तथा बावली निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? चलिए बताइए। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दीजिए। पहला ऑप्शन है वे जल भंडारण तथा संरक्षण की पारंपरिक व्यवस्था है। दूसरा ऑप्शन है सामुदायिक स्रोतों के रूप में उनका प्रयोग होता था। तीसरा ऑप्शन है उनका निर्माण मुख्यतः वर्षा रहित राज्यों में होता था। और चौथा ऑप्शन है उनमें केवल संदूषित जल होता था। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर नंबर डी बिल्कुल गलत है। तो जिसमें ए बी सी होगा वो हो जाएगा बिल्कुल सही। तो किसमें A B C? Option number एक में है ए बी और सी, क्योंकि इसका डी गलत था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, अलबरूनी जिस देश से आया था उसका नाम क्या था? तो सभी को पता है अलबरूनी उज्बेकिस्तान से भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, लिखा हुआ है हम सभी पुराने कुओं को देखते हैं जो अब सूख गए हैं, निम्नलिखित में से कुओं के सूखने के संभावित सही कारण को चुनिए। तो सभी को पता होगा, अभी हम लोगों ने इनके बारे में बात की है। तो क्वेश्चन नंबर एट का ए सही हो जाएगा, बी भी सही हो जाएगा और डी सही हो जाएगा, सी तो गलत हो गया और डी सही हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर नंबर फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
अब हम बात करेंगे राज्यों के भोजन के बारे में। विभिन्न राज्यों में किस किस तरीके के भोजन बनाए जाते हैं और किस किस तरीके के भोजन खाए जाते हैं, उनके बारे में बात करेंगे, जो कि N C E R T based रहने वाले हैं। तो पहले देखते हैं कि पकाने के कौन-कौन से तरीके होते हैं। आपकी एन सी ई आर टी की बुक के हिसाब से भूनकर, उबाल कर, तल कर तथा सेंक कर, चार तरीके से खाने को पकाया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। लिखा हुआ है यूपी उत्तर प्रदेश में कचनार के फूल की सब्जी खाई जाती है। कहाँ पे? यूपी उत्तर प्रदेश में कचनार के फूल की सब्जी खाई जाती है। तथा महाराष्ट्र में सहजन के फूल के पकौड़े बनते हैं। महाराष्ट्र में क्या होता है? सहजन का जो फूल होता है, ये है आपका सहजन का फूल, ये वाला, और ये क्या है? ये कचनार के फूल हैं और ये सहजन का फूल है। तो महाराष्ट्र में सहजन के फूल के पकौड़े बनते हैं और यूपी में कचनार के फूल की सब्जी खाई जाती है। तो उसको आप लोग याद रखिएगा, ये आपका डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है। एक बार इसको देख लीजिए और इसको याद रखिए। कचनार के फूल की सब्जी यूपी में और सहजन के फूल के पकौड़े महाराष्ट्र में खाए जाते हैं। अब गोवा तथा कश्मीर के बारे में बात की गई है। लिखा हुआ है गोवा तथा कश्मीर में मछली को नारियल के तेल में तथा सरसों के तेल में तला जाता है। यानी गोवा में मछली को नारियल के तेल में तथा कश्मीर में मछली को सरसों के तेल में तलकर बनाया जाता है। याद रखिएगा, गोवा में नारियल के तेल में और कश्मीर में कहाँ पे सरसों के तेल में मछली को तला जाता है। याद रखिएगा इसको, गोवा में नारियल के तेल में, कश्मीर में सरसों के तेल में मछली को तला जाता है। गुजरात के प्रमुख खाद्य ढोकला, चटनी वाले चावल व मिठाई हैं। कौन कौन से? ढोकला, चटनी वाले चावल व मिठाई हैं। यहाँ पे नींबू वाले चावल भी एक यहाँ पे ऑप्शन होता है। क्या? नींबू वाले चावल भी इसका एक पॉइंट होता है जो इसमें छूट गया है। गुजरात के प्रमुख खाद्य नींबू वाले चावल, ढोक ढोकला, चटनी वाले चावल व मिठाई होते हैं। अब अगर आप वलसाड़ स्टेशन पे घूमने जाओगे गुजरात में, तो वहाँ पे लोग बटाटा बड़ा पूड़ी साग बेचते हुए यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देंगे। क्या? बटाटा बड़ा व पूड़ी साग बेचते हुए वहाँ पे दिखाई देंगे। आगे बात करेंगे केरल के बारे में। केरल में नारियल के पेड़ होते हैं। किसके? नारियल के पेड़ होते हैं व चावल की खेती भी होती है। तो याद रखिएगा, केरल जो है वहाँ पे नारियल के पेड़ होते हैं और चावल की खेती की जाती है। केले के फूल की सब्जी केरल में खाई जाती है। जो केला होता है उसके फूल की सब्जी केरल में खाई जाती है। लिखा हुआ है केरल, तमिलनाडु व कर्नाटक में इडली, डोसा, चावल व टेपियोका खाया जाता है। कहाँ पे? केरल में टेपियोका और कर्नाटक व तमिलनाडु में इडली डोसा खाया जाता है। याद रखिएगा, केरल में टेपियोका और तमिलनाडु और कर्नाटक में चावल, इडली, डोसा खाया जाता है।
नेक्स्ट है हांगकांग। हांगकांग में सांप का व्यंजन खाया जाता है जिसे लिंग हुफेन कहते हैं। क्या बोलते हैं? जिसे लिंग हुफेन बोलते हैं, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे। एक बंदा जो है वो सांप को किस प्रकार कट कर रहा है और उनकी पीस बना के रख रहा है। आगे देखते हैं। अब हम बात करेंगे पौधे के कुछ खाए जाने वाले भागों के बारे में। हम लोगों ने कल इनके बारे में बात की थी, तो आज जल्दी जल्दी इनको देख लेते हैं। पत्ती कौन कौन सी हैं? अरबी, धनिया, पत्ता गोभी, पालक, ककड़ी, पत्ता, ये सब सारी चीज़ें क्या हैं? ये पत्ती हैं जिनको हम लोग खाते हैं। फूल कौन कौन से हैं? सहजन का फूल, केला, कचनार के फूल, ये हम लोग खाने के रूप में प्रयोग करते हैं। कली के रूप में लौंग का प्रयोग करते हैं और जड़ के रूप में मूली, गाजर तथा चुकंदर होती है। तो याद रखिएगा, यहाँ से आपका एक क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है? पौधे को खाया जाने वाला भाग। अब पौधे का खाया जाने वाला भाग कौन कौन सा होता है? तना किसका होता है? अदरक, आलू, प्याज और कलम ककड़ी तना होता है जिसको हम लोग खाते हैं। बीज कौन कौन से खाते हैं हम लोग? सरसों, गेहूं, धान, बाजरा और चना, इनके बीज हम लोग खाते हैं। जैसे सरसों का हो गया, सरसों का तेल, गेहूं का आटा, धान के चावल और बाजरे की रोटी वगैरह बनती है। और छाल किसकी होती है? दालचीनी की छाल हम लोग खाते हैं। फली, मटर और सहजन की फली हम लोग खाते हैं। आगे देखते हैं, अब कुछ क्वेश्चंस और करेंगे, फिर आज की क्लास को समाप्त करेंगे। लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से उस समूह को चुनिए जिसमें खाना पके पकाने के तरीके दिए गए हैं। चलिए बताइए, अभी हम लोगों ने इनके बारे में बात की थी। खाना पकाने के तरीके किसमें दिए गए हैं, चलिए बताइए। तो क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही, सेंक कर, तल कर और भुनकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, लिखा हुआ है, पसंद नापसंद के बारे में चर्चा करते समय किसी छात्र ने कहा, मुझे और मेरी माँ दोनों को सांप खाना बहुत पसंद है। जब भी हमारी सांप खाने की इच्छा होती है, हम पास के किसी होटल में जाकर लिंग हुफेन खाते हैं। यह छात्र कहाँ का हो सकता है, चलिए बताइए। अभी हम लोगों ने इनके बारे में बात की कि सांप कहाँ पे खाया जाता है। सांप जो है हांगकांग में खाया जाता है, जिसे लिंग हुफेन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, लिखा हुआ है, यदि आप रेलगाड़ी द्वारा अहमदाबाद गुजरात जाएं तो रेलवे स्टेशन पर अधिकतर बेचने वाले खाने की कौन सी चीज़ बेचते हुए मिलेंगे। तो अभी हम लोगों ने इनके बारे में बात की थी, चलिए बताइए। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर दीजिए।
तो बेचने वाले वहाँ पे अधिकतर ढोकला, चटनी वाले चटनी व नींबू वाले चावल बेचते हुए मिलेंगे। क्या? ढोकला, चटनी तथा नींबू वाले चावल बेचते हुए वहाँ पे मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से हमारे देश के किस राज्य में अधिकतर लोग नारियल के खाने में पकी हुई समुद्री मछली खाना पसंद करते हैं? चलिए बताइए। ऑप्शन नंबर एक है गोवा, ऑप्शन नंबर टू है बिहार, ऑप्शन नंबर थ्री है जम्मू और कश्मीर, ऑप्शन नंबर फोर है मिजोरम। अभी हम लोगों ने बात की थी कि गोवा के लोग नारियल के तेल में भुनी हुई मछली खाना पसंद करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ उबला हुआ टेपियोका निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के किस क्षेत्र का प्रिय भोजन है? तो चलिए बताइए। अभी हम लोगों ने बात की थी कि टेपियोका जो है केरल में खाया जाता है। कहाँ पे? केरल में खाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन नंबर वन जिसने भी लगा रहेगा बिल्कुल सही। तो ये थी आज की हमारी क्लास। आई होप आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर दीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का भला हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। और याद रखिएगा, अब रोज़ शाम छः बजे ये क्लास आप लोगों की होने वाली है, जो कि आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि यहाँ से आप लोगों को पंद्रह नंबर डायरेक्ट देखने को मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।